नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम जो कंपनी की बात करने वाले हैं उसका नाम है Jyoti Resins एडहेसिव लिमिटेड। ये जो कंपनी है ये फेविकॉल बनाने का काम करती है। जैसे कि मेरे मुंह में आ गया फेविकॉल, तो आप समझ गए ये किस तो भी लकड़ी या कागज़ को चिपकने का ग्लू है। लेकिन अगर आप ये जो ज्योति रेजिन्स के एडहेसिव लिमिटेड ये जो कंपनी के बारे में अगर सोचना चाहोगे तो ये जो कंपनी है ये फेविकॉल्स का एक एक न्यू एक ये बोल सकते हैं न्यू कंपनी उभरी है मार्केट में, जो कि फेविकॉल के नीचे इसका सेल है। अगर आप इसके अबाउट में अगर थोड़े सा देखेंगे तो ये जो कंपनी है ये ये वाइट ग्लू तैयार करती है जिसका नाम है यूरो सेवन थाउजेंड, जो कि लॉन्च हुआ था दो हज़ार छः में। और अभी ये वुड एडेसिव ब्रांड इंडिया में सेकंड लार्जेस्ट सेलिंग है फेविकॉल के बाद में। अगर आप अपन इसके बिजनेस मॉडल की बात करेंगे तो ये जो रॉ मटेरियल को प्रोसेस करती है और फिर वाइट ग्लू में कन्वर्ट करती है। इसका जो प्लांट है वो संतेज में है और ये जो पैकेजिंग में आता है ये 500 ग्राम से 70 किलो का इसकी बकेट आती है। ये हर एक पैकेज में आने की वजह से जो डिस्ट्रीब्यूटर है इसको ज़्यादातर प्रमोट करते हैं। इसका जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है ये एंटी टर्माइट है, ये वाटर प्रूफ भी है, हीट भी रेजिस्टेंस करता है, वेदर प्रूफ है, हाई फिक्सिंग स्ट्रेंथ है और हॉट प्रेस एप्लीकेशन है और मल्टीपर्पज़ के लिए ये जो गम है ये यूज़ होता है। इसकी जो कैपेसिटी है 2000 टन पर मैट्रिक टन इसकी जो कैपेसिटी है। और इसका अगर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क देखें तो तेरह राज्यों में ये प्रोडक्ट चलता है, अट्ठाईस ब्रांचेस है, पचास डिस्ट्रीब्यूटर है और दस हज़ार से ज़्यादा एक्टिव रिटेलर जो इसका सेल करते हैं और थ्री लाख कारपेंटर पूरे भारत में इसके प्रोडक्ट का एक माउथ पब्लिसिटी करते हैं। अगर इस कंपनी का अगर फोकसिंग देखें तो ये जो रॉ मटेरियल और फिनिश गुड है ये वेयर हाउस से डायरेक्ट निकलता है इनका। अगर आप इसके अगर थोड़े से की मैट्रिक्स पे देखें तो एकदम स्मॉल कैप तेरह सौ साठ करोड़ की कंपनी है, पैंतालीस का पीई है। अगर आपको ये ज़्यादा लग रहा होगा तो मैं आपको बाद में पिडिलाइट का जो कि फेविकॉल का ब्रांड है तो उसका अगर पीई बताऊँ तो आप चौंक जाएंगे। तो पहले आप आर ओ सी देख सकते हैं फोर्टी सिक्स का और आर ओ ई थर्टी फोर का, और करंट वैल्यू चल रही है one thousand one hundred thirty four और फेस वैल्यू दस का, मतलब आगे जाके स्प्लिट होगा क्योंकि कंपनी बहुत छोटी है। अगर अपन इसका वन ईयर का चार्ट देखें तो जो येलो लाइन है ये है फिफ्टी डेमा का और फरवरी 2022 से अक्टूबर 2022 ये जो है फिफ्टी डेमा का सपोर्ट ले रहा था और अप ट्रेंड में था, लेकिन वहाँ से 1800 के जब इसने अचानक से एक हाई बनाया तो वहाँ से इसमें सेलिंग दिखाई दी और अभी ये कंसोलिडेशन में है। लेकिन ये जो ब्लैक लाइन है इसने आज तक इस ब्लैक लाइन को टच नहीं किया और जैसे ही मेरे ख्याल से ये ब्लैक लाइन को जैसे ही टच करेगा ये वहाँ पे हंड्रेड परसेंट सपोर्ट लेगा और एक ही यहाँ से अप ट्रेंड में जाने को स्टार्ट होगा। तो अगर हम इसके प्रोस की बात करें, कंपनी अपना जो डेप्ट है वो रिड्यूस कर रही है और डेप्ट जो है, जो लोन है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और जो क्वार्टर है, ये जो क्वार्टर है ये बहुत ही अच्छा है इस कंपनी के लिए। और जो प्रॉफिट की ग्रोथ है पाँच साल की वो 116 परसेंट से बढ़ रही है। कंपनी हर साल डबल प्रॉफिट दे रही है। कंपनी के रिटर्न ऑन इक्विटी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो चौंतीस का है। और जो इसके डेप्ट रेज है, डेप्ट डेज है, मतलब एक रुपये सौ रुपये मार्केट में लगाती है तो सौ रुपये फिर से उस कंपनी में कैसे आते हैं दो सौ रुपये सौ के कन्वर्ट होके प्रॉफिट को मिला के, तो उसको जो टाइम लगता है वो पहले दो सौ दिन लगता था, अब वो एक सौ उनतीस दिन लग रहा है। और कंपनी की जो सेल्स है वो थर्टी सेवन परसेंट से एनुअली बढ़ रही है। STOCK के जो अगर थोड़ा वो कॉन्स देखें तो सिर्फ सत्रह का जो बुक वैल्यू है ये इसमें ज़्यादा कॉन्स, लेकिन ये जो कंपनी के ग्रोथ है उसके हिसाब से ये जो ये बुक वैल्यू है वो एकदम जस्टिफाई कर रहा है। मैं आपको बता रहा था कि पिडिलाइट का पी, तो आप पहले इसमें जो कॉम्पिटिटर है इसमें पिडिलाइट का पी देख सकते हैं तो 93 है और ज्योति रेजिन्स का अगर देखें तो 45 है, ठीक है। और दूसरा अगर हम इसके आ, सेल्स की बात करें जो सितंबर 2021 से 48 था वो सितंबर 2022 में 65 हो गया है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है वो पाँच से डायरेक्ट डबल होके तेरह हो गया है। और जो इसका नेट प्रॉफिट चार से डबल होके आठ हो गया है। अगर हम ईयरली वाइज देखें तो 2020 में चौहत्तर करोड़ का सेल था, बाद में दो एक हज़ार एक सौ एक करोड़ का हो गया, फिर एक सौ बाईस का, और अभी दो हज़ार छत्तीस का, दो सौ छत्तीस का, दो सौ छत्तीस करोड़ का सेल हो गया है। तो आप देख सकते हैं ये जो कंपनी है कंटिन्यूसली ग्रो हो रही है और इसका जो प्रॉफिट है कंटिन्यूसली बढ़ रहा है, लेकिन फिर भी मार्केट कैप अभी बहुत छोटा है। आप इससे देख सकते हैं ये कंपनी के लिए जो मार्केट है वो बहुत बड़ा है। अगर हम अभी से इस कंपनी के बारे में लोग बोल रहे हैं कि ये पिडिलाइट का पिडिलाइट से सिर्फ एक कदम पीछे है, तो ये भी आप ध्यान में रखना, पिडिलाइट एक लाख करोड़ की कंपनी है मार्केट वैल्यू, लेकिन इसका जो है एक हज़ार करोड़ का है। जैसे ही यह कंपनी दो हज़ार या चार हज़ार क्या जाएंगी वैसे ही पिडिलाइट को ये पीछे कर देंगी, इतनी बात ध्यान में रखना आप मेरे। और जो एसेट्स है वो कंटिन्यूसली बढ़ रहे हैं और जो लाइबिलिटी है वो भी बढ़ रहे हैं, लेकिन उसके मुकाबले जो एसेट्स है वो फास्ट बढ़ रहे हैं। ऑपरेटिंग एक्टिविटी भी बढ़ रही है।
Return on capital employed 46 का है। एफ आई एस ने इसमें पोजीशन घटाई है, लेकिन फिर भी प्रमोटर का इस पर भरोसा बना हुआ है। ये जो एफ आई एस ने यहाँ से पोजीशन काटी है उसी की वजह से ये शेयर जो सेल है, share है वो नीचे आ गया था, लेकिन फिर भी ये जो share है ये कंसिडर कर सकते हैं आप लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि ऐसे ही share जो होते हैं ये लॉन्ग टर्म में आपको हंड्रेड परसेंट बहुत बढ़िया multibagger रिटर्न दे सकते हैं। तो अगर आपको ये जो कंपनी के बारे में जानकर अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसे और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और कोई अगर आप और कोई कंपनी के बारे में एनालिसिस चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।